तो अंसार वो नाम है जिसका दिल्ली हिंसा में सबसे ज्यादा रोल था। अंसार को मुख्य आरोपी के तौर पर देखा गया और अब दिल्ली पुलिस उन तमाम राज को उगलवाने की उससे कोशिश कर रही है जो साजिश की तह तक पहुंच पहुंचा सके। अब तक चौबीस लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है और पुलिस उन लोगों की तलाश में जुट गई है जो अब तक कानून के शिकंजे से बाहर है।
Jahangirpuri हिंसा का आरोपी नंबर एक अंसार। दिल्ली पुलिस की गिरफ्त में jahangirpuri दंगे के मुख्य आरोपी अंसार का ये फिल्म पुष्पा वाला अंदाज चर्चा में है। सत्रह अप्रैल को जब रोहिणी कोर्ट में पेशी के लिए ले जाया जा रहा था तो कोर्ट के गेट के बाहर मीडिया के सामने उसने फिल्म पुष्पा के मुख्य किरदार पुष्पा राज के स्टाइल में पोज दिया। यही अंसार एक जगह ये कबूल करता नजर आ रहा है कि वो दंगे का कसूरवार है। अंसार पर लगे आरोपों की तस्दीक jahangirpuri हिंसा में जख्मी उमा शंकर दुबे भी कर रहे हैं। वो उस वक्त हनुमान शोभा यात्रा की अगुवाई कर रहे थे।
हाँ, मैं जानता नहीं था, लेकिन वहाँ पे जो आवाजें आ रही थी आ, कि अंसार भाई इन्हें छोड़ना नहीं है, इन्हें जान से मार देना है। अंसार के हाथ में डंडा या कुछ ऐसा हॉकी टाइप का कुछ था है? तो मैंने अंसार को बोला भी कि अंसार ये क्या करवा रहा, निहत्ते हैं, हैं? उससे मैंने इतनी देर में उसने मेरा हाथ छुड़ा के वो दूसरी तरफ भागा, तब तक मेरी गर्दन पे तलवार से पीछे से किसी ने वार किया। उसने बोला कि जो किया उसे तो भुगतना पड़ेगा।
ये अंसार के शब्द थे।
ये अंसार के शब्द थे। हाँ, ये बोल के वो दूसरी तरफ भागा, पीछे से मेरे पर हमला हुआ और पुलिस वाले ने, एक पुलिस वाले थे वहां पे, उन्होंने मेरा हाथ पकड़ के तुरंत खींचा अपनी तरफ को।
अंसार को गिरफ्तार करने के बाद जब पुलिस ने उसकी कुंडली खंगाली तो खुलासा हुआ कि वो इलाके का हिस्ट्री शीटर है। बीस फरवरी दो हज़ार नौ को दिल्ली पुलिस ने अंसार का डोसियर तैयार किया था। डोसियर के मुताबिक jahangirpuri की झुग्गी बस्ती में उन्नीस सौ अस्सी में पैदा हुए मोहम्मद अंसार को तेरह साल पहले पहली बार चाकू के साथ गिरफ्तार किया गया था। डोसियर के मुताबिक इसके खिलाफ सात एफ I R दर्ज हैं। उस पर सरकारी कर्मचारी पर हमला करने और सरकारी काम में बाधा डालने का भी आरोप है। अंसार पेशे से कबाड़ी है और चौथी कक्षा तक पढ़ा है। दंगे के दूसरे आरोपी असलम पर भी दो हज़ार बीस में कुछ मामलों में केस दर्ज हुआ था। अंसार की कई सारी तस्वीरें सामने आई हैं जिसमें उसकी दबंगई नजर आ रही है। देखिए वो कैसे बी एम डब्ल्यू कार के बोनट पर टांग रखकर पोज मार रहा है। विक्ट्री का साइन बनाती हुई उंगलियों में सोने की मोटी मोटी अंगूठियां हैं। गले में सोने की मोटी चेन भी है।
इस तस्वीर में अंसार किसी ऑफिस में बैठा है। यहाँ भी उसका दबंगई वाला पोज है। उंगलियों में सोने की मोटी मोटी अंगूठियां और गले में भारी भरकम सोने की चेन पहने हुए है। आरोप है कि अंसार को एक दिन पहले ही शोभा यात्रा की जानकारी मिल गई थी और हिंसा भड़कने से पहले वो शोभा यात्रा में शामिल लोगों के साथ बहसबाजी में शामिल था। इसके बाद उसने हिंसा के लिए लोगों को उकसाया। Jahangirpuri हिंसा का आरोपी नंबर दो असलम। Jahangirpuri हिंसा का मोहम्मद असलम दूसरा मुख्य आरोपी है। हिंसा के दौरान दिल्ली पुलिस के एस आई मेधालाल को गोली लगी थी। पुलिस का कहना है कि ये गोली मोहम्मद असलम ने चलाई थी। उसके पास से पिस्टल भी बरामद कर ली गई है। अंसार की तरह असलम भी पुराना हिस्ट्री शीटर है। उस पर दो हज़ार बीस में एक मामला दर्ज हुआ था। कल आरोपी अंसार और असलम को रोहिणी कोर्ट में पेश किया गया। दोनों की पुलिस कस्टडी को दो दिन और बढ़ाई गई है। तेजस्वी के साथ अरविंद ओझा, दिल्ली, aaj tak.